9.1। और इस 9.1 टेबल को जब आप याद रखने की कोशिश करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि एक एवरेज स्टूडेंट इसको आसानी से याद रख सकता है। इवन मैं भी इसको आसानी से याद नहीं रख सकता हूँ, क्योंकि इसमें बहुत सारी वैल्यूज़ हैं। इस टेबल में बताया गया है कि अर्थ क्रस्ट और ह्यूमन बॉडी में डिफरेंट एलिमेंट की chemical composition कितने परसेंट होती है, तो ये याद रखना बहुत डिफिकल्ट है। और ज़्यादातर देखा गया है कि यहाँ से कोई क्वेश्चन डायरेक्टली किसी पर्टिकुलर एलिमेंट की वैल्यू को लेकर पूछा भी नहीं जाता, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस आने की प्रोबेबिलिटी लगभग ज़ीरो होती है। जैसा कि मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ कि सल्फर की कंपोजिशन अर्थ क्रस्ट में कितनी है, तो वहाँ पर दिख रहा है आपको 0.03। तो ऐसे जनरली जो क्वेश्चंस हैं वो आने की संभावना नहीं होती है, पर क्वेश्चंस इस टेबल के इंटरप्रिटेशन पर आ सकते हैं। इंटरप्रिटेशन का मतलब कि इस टेबल से कुछ इंपॉर्टेंट कंक्लूजन्स निकलते हैं, जैसे कि नंबर वन कंक्लूजन। आपको ये दोनों कमेंट्स जरूर याद रखने हैं क्योंकि ये क्वेश्चन आने की संभावना है, यानी कि आप पूरी टेबल याद रखें इसकी ज़रूरत नहीं है। आपको केवल इस टेबल के ऊपर जो मैंने दो इंटरप्रिटेशन बनाए हुए हैं वो आपको दिमाग में रखना है, क्योंकि उनको थोड़ा सा कन्वर्ट करके घुमा के फिला, घुमा फिरा के आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे कि नंबर वन, इस टेबल को देखने पर आपको एक इंटरप्रिटेशन ये मिलने वाला है कि 90% part of protoplasm in human body जो बना हुआ है वो चार एलिमेंट से मिलकर बना हुआ है, oxygen, carbon, nitrogen and hydrogen. यानी कि oxygen, carbon, nitrogen and hydrogen, ये वो चार एलिमेंट्स हैं जो approximate 90% part of protoplasm human body में बना रहे हैं। यानी कि ह्यूमन बॉडी का जो प्रोटोप्लाज्म है वो 90% इन चार एलिमेंट से मिलकर बना हुआ है। और हम जानते भी हैं कि ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन, Hydrogen ये वो ऐसे एलिमेंट्स हैं जो आपको प्रोटीन्स में देखने को मिल जाएंगे, जो आपको कार्बोहाइड्रेट्स में देखने को मिल जाएंगे। ऑलमोस्ट ये एलिमेंट्स आपको लिपिड में भी देखने को मिल सकते हैं, हालांकि लिपिड में मेनली आपको कार्बन और Hydrogen मिलते हैं और बहुत कम अमाउंट ऑक्सीजन का होता है। लेकिन कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि 90% जो हमारी बॉडी का प्रोटोप्लाज्म है, यानी कि जो लिविंग पार्ट है, वो इन चार एलिमेंट से मिलकर बना है। अगर हम इनके डिक्रीजिंग ऑर्डर को भी ध्यान से देखें तो, क्योंकि हम चार एलिमेंट तो यहाँ पर याद रखते ही हैं, पर हमें यह भी याद रखना है कि ऑक्सीजन का कॉम्पोजिशन कार्बन से ज़्यादा है, then carbon का नाइट्रोजन से ज़्यादा है, एंड then nitrogen से ज़्यादा किसका है, Hydrogen से। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन और Hydrogen, इन चारों एलिमेंट्स में से कौन सा एलिमेंट है जो ह्यूमन के प्रोटोप्लाज्म में मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है। तो आप ऐसे क्वेश्चन का भी आंसर दे सकते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पर आपको बता दिया ओ सी एन एच, यानी कि ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा है, then carbon, then nitrogen और then Hydrogen. सेकंड इंटरप्रिटेशन जो यहाँ पर हम निकाल सकते हैं वो ये है कि four cations are most abundant in human body, और वो हैं पोटेशियम, sodium, calcium and magnesium. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने दो इंटरप्रिटेशन बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से इस टेबल से निकाले हुए हैं। पहला इंटरप्रिटेशन आपको याद रखना है, 90% पार्ट ह्यूमन बॉडी में प्रोटोप्लाज्म का ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन और Hydrogen से मिलकर बना है। एंड सेकंड आपको याद रखना है कि जो पॉजिटिवली चार्ज आयंस हैं यानी कि कैटायंस हैं वो ह्यूमन बॉडी में मोस्ट अबंडेंट जो है वो है पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम। और इनमें भी इसका जो कॉम्पोजिशन है उसके अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूं तो सबसे ज़्यादा पोटेशियम है, उसके बाद सोडियम, उसके बाद कैल्शियम और उसके बाद मैग्नीशियम। तो यहाँ पर हम बात कर सकते हैं कि ह्यूमन बॉडी में ये चार कैटायंस मोस्ट अबंडेंट हैं जो आपको देखने को मिलेंगे।